आज की वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं gobhi ka paratha. इसे कैसे बनाते हैं, चलिए ये सारा प्रोसेस हम इस वीडियो में देखते हैं। तो यहाँ पे हमने गोभी के फ्लोरेट्स ऐसे सेपरेट कर लिए हैं और इन्हें अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है हमने। उसके बाद इसे हम ग्रेट करेंगे। gobhi ka paratha बनाने के लिए हमें चाहिए रहेगा एक मिर्ची, अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा और लहसुन की कुछ कलियाँ। तो चलिए हम गोभी को ग्रेट करके ले आते हैं। तो यहाँ पे हमने गोभी को ग्रेट कर लिया है। इसमें थोड़ा सा सॉल्ट डाल देंगे और इसे एक मिनट तक ऐसे मिक्स करेंगे। ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि गोभी में जो भी पानी है वो निकल जाए। तो आप इसे एक से दो मिनट तक ऐसे करेंगे तो देखिए इसका एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाएगा। इस तरीके से आपको इसका पानी निकाल करके इसे एक प्लेट में ऐसे स्प्रेड कर देना है ताकि गोभी जो है वो ड्राई हो जाए। इस तरीके से आपको कर लेना है। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए इसमें जितना भी पानी था वो निकल रहा है ऐसे। इस तरीके से हम गोभी का सारा पानी निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसका मसाला बनाएंगे जो हम स्टफिंग में यूज़ करेंगे। ये देखिए सारा पानी निकल गया। अब इसे हम सूखने देते हैं ऐसे। इसके बाद हम इसमें लहसुन की कलियां लेंगे और अदरक का छोटा टुकड़ा, इसको दरदरा हम कूट लेंगे। आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं, बट ऐसे दरदरा कूटिए, काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद इसमें हम मिर्ची डाल देंगे। आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें दो तीन मिर्ची यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जिंजर गार्लिक पेस्ट बन गया है। अब हम पैन में थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। उसके बाद थोड़ा सा जीरा डालेंगे। इसे एक से दो मिनट तक ऐसे कुक करेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। इसे भी हम एक से दो मिनट तक कुक करेंगे। उसके बाद हम इसमें ग्रेटेड गोभी डाल देंगे। इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है। इसमें देखिए हमने ग्रेटेड गोभी जो लिया था उसका पानी निकाल करके हमने ड्राई कर लिया था। उसके बाद हम पैन में इसे एक से दो मिनट तक कुक करेंगे। इसमें थोड़ा सा सॉल्ट और डालेंगे। सॉल्ट केयरफुली डालना है क्योंकि इसके पहले भी हमने इसमें सॉल्ट डाला था।
सॉल्ट डालने के बाद इसे ऐसे मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम हम स्लो कर देंगे यहाँ पे और इसे ढक करके दो मिनट तक कुक करेंगे। दो मिनट बाद इसे हमने ओपन किया है तो यहाँ पे गोभी काफ़ी हद तक कुक हो गई है। इसको हंड्रेड परसेंट कुक नहीं करना है। मैं एक चम्मच हमने डाल दिया हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और एक चम्मच गरम मसाला। इसे प्रॉपर मिक्स करेंगे। इस तरीके से आपको इसे मिक्स कर लेना है और गैस का फ्लेम आपको स्लो रखना है। ऐसे इसे स्टर कर दीजिए ताकि मसाला जो है वो हर जगह अच्छी तरीके से स्प्रेड हो जाए। इसे हम दो मिनट के लिए ढक देंगे। दो मिनट बाद इसे हमने ओपन किया है। मसाला भी जो है वो प्रॉपर कुक हो चुका है और इसमें से एक अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब इसे हम ड्राई होने के लिए गैस का फ्लेम यहाँ पे बंद कर दिया है। थोड़ा सा ठंडा हो जाइए, फिर हम स्टफिंग बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से इतना सॉफ्ट आपको डो तैयार कर लेना है। और अब हम paratha बनाने का प्रोसेस देखेंगे। तो स्टफिंग जो है वो ठंडा हो चुका है। इस तरीके से हम आटा लेंगे, इसको ऐसे फ्लैट करेंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा इसमें सूखा आटा लगाएंगे और दोनों हाथ की हेल्प से इसे ऐसे फ्लैट करेंगे और थोड़ा सा रोल करेंगे। उसके बाद इसके ऊपर हम स्टफिंग रखेंगे। तो आप केयरफुली देखिए, आपका भी paratha काफ़ी अच्छा बनेगा। इसे ऐसे फ्लैट कर लेना है। उसके बाद इसमें हम स्टफिंग डालेंगे। ये देखिए, बस इसे फिर ऐसे कॉर्नर पकड़ के थोड़ा सा ऐसे हल्के हाथ से आपको प्रेस करना है और इस तरीके से इसे बंद कर देना है। फिर इस तरीके से करके हम थोड़ा सा प्रेस करेंगे। एक्स्ट्रा पार्ट ऐसे निकाल देना है आपको और थोड़ा सा इसमें ऐसे फ्लैट करने के बाद फिर आटा लगाकर हम इसे रोल करेंगे। ऐसे फ्लैट कर दीजिए ताकि स्टफिंग जो है वो कॉर्नर तक पहुंच जाए। तो इस तरीके से आपको टैप करना है हल्के हाथ से और फिर इसमें आटा लगाएंगे, सूखा आटा। उसके बाद इसे बहुत ही हल्के हाथ से हम रोल करेंगे लाइक this.
तो ये रहा आपका gobhi ka paratha. देखिए कितने अच्छी तरीके से रोल हो रहा है। तो चलिए अब इसे हम सेकने का प्रोसेस देखते हैं। तो वो तवे को हमने पहले ही गर्म कर लिया है। अब इसे पलट देंगे। उसके बाद इसमें हम घी लगाएंगे। घी को ऐसे आपको चारों तरफ अच्छी तरीके से अच्छे क्वांटिटी में घी लगाना है आपको। आपको घी नहीं पसंद है तो आप इसमें रिफाइंड ऑयल भी लगा सकते हैं। ऑलिव ऑयल खाते हैं आप तो ऑलिव ऑयल भी लगा सकते हैं। आपके ऊपर है, आपको जो पसंद है आप उस पर लगा सकते हैं। इस तरीके से आपको थोड़ा हल्का प्रेस करना है ताकि इसका कॉर्नर भी अच्छी तरीके से कुक हो जाए। अदरवाइज़ बीच में कुक हो जाता है और पराठे का कॉर्नर जो रहता है वो कच्चा रह जाता है। इसलिए आपको हल्के हाथ से इसे प्रेस करना है। पलटने के बाद दूसरे साइड भी आपको अच्छी क्वांटिटी में घी लगाना है इस तरीके से। और गैस का फ्लेम आपको मीडियम करके इसे ऐसे पलटते रहना है ताकि ये दोनों साइड से अच्छी तरीके से सिक जाए। I hope आप लोग को ये रेसिपी पसंद आ रही है। पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। तो देखिए ये paratha बनाने में मुझे तीन से चार मिनट तक लगा है और ये एक paratha बन करके तैयार हो गया। तो चलिए हम एक paratha और आपको स्टफिंग करके दिखा देते हैं। तो आपको आटा लेना है, ऐसे फ्लैट करना है। थोड़ा सा सूखा आटे में आपको ऐसे डिप करके दोनों हाथ से इसे और फ्लैट करना है। अगर आपको दोनों हाथ से फ्लैट करने नहीं आ रहा तो आप इस तरीके से बेलन की हेल्प से भी कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हम स्टफिंग डालेंगे और इसका कॉर्नर पकड़ के इस तरीके से राउंड राउंड करके आपको इसे बंद कर देना है। बंद करने के बाद एक्स्ट्रा पार्ट निकाल के आपको वापस से फ्लैट करना है ताकि स्टफिंग चारों तरफ स्प्रेड हो जाए। उसके बाद सूखा आटा लगा करके आपको हल्के हाथ से इसे बेलन से ऐसे रोल करना है। तो देखिए आपका दूसरा paratha भी अच्छी तरीके से मिल गया है। अब चलिए इसे भी सेकने का प्रोसेस देख लेते हैं। गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है और इसे पलट देंगे और अच्छी क्वांटिटी में हम इसमें घी लगाएंगे। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। रेसिपी पसंद आया करे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो एक paratha सेकने में मुझे तीन से चार मिनट तक लगता है। आपको इसे मीडियम फ्लेम पे ही सेकना है। हाई फ्लेम कर देंगे तो आपका paratha जो है वो जलने लगेगा। दूसरी साइड भी आपको ऐसे पलट करके इधर भी अच्छी तरीके से घी लगाना है।
और इसे ऐसे स्प्रेड, थोड़ा प्रेस करना है ताकि ये इसका कॉर्नर जो है वो भी अच्छी तरीके से कुक हो जाए। तो ऑलमोस्ट देखिए आपका दूसरा paratha भी बन करके तैयार हो गया है। इस तरीके से आपको सारे पराठे बना लेना है। अब इसे हम सर्व करने का प्रोसेस देखेंगे। ये देखिए, इसके ऊपर थोड़ा सा बटर रख दें।